नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का computer practical lab में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे three advance Excel formula tricks के बारे में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो दोस्तों मेरे पास ये डाटा है और यहाँ पे देखिए मेरे पास कुछ मोबाइल आइटम दिए हुए हैं और उनके प्राइस दिए हुए हैं। दोस्तों मुझे यहाँ क्या करना क्या है कि मुझे यहाँ पे एक ब्रांड के फ़ोन के सारे प्राइस चाहिए। तो इस तरीके से यहाँ पे आप इसको इस फॉर्मूले की मदद से निकाल सकते हैं। यहाँ पे इक्वल फिल्टर ब्रैकेट ओपन, इसके बाद आपको यहाँ पे अपने पूरी टेबल को सेलेक्ट करने लेना है, मोबाइल आइटम से लेके प्राइस तक। इसके बाद कोमा लगा के यहाँ पे इस नंबर का फॉर्मूला पुट करना है। तो यहाँ पे देखिए मैं इस नंबर का फॉर्मूला पुट कर दिया, ब्रैकेट ओपन कर दिया। इसके बाद यहाँ पे एक फॉर्मूला और पुट करना है, यहाँ पे कर देना है सर्च का फॉर्मूला, ब्रैकेट ओपन कर लेना है यहाँ पे भी। और इसके बाद यहाँ पे हम इन्वर्टेड कोमा में लिख दे रहे हैं सैमसंग, क्योंकि हमें सैमसंग के फ़ोन का ही सर्च करना है। इन्वर्टेड कोमा को बंद करेंगे, इसके बाद यहाँ कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे मोबाइल आइटम की रेंज को फिर से एक बार सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको तीन बार ब्रैकेट को बंद कर देना है और एंटर कर देना है। दोस्तों मेरे पास ये कुछ डाटा है और मेरे डाटा में ये जो ये हेडिंग लिखी हुई है, मैं चाहता हूँ ये हेडिंग मेरे प्रिंट में सभी पेज पर आए। जैसे अभी मैं यहाँ दो नंबर पेज पे आता हूँ, ये देखिए, तो यहाँ पे ये हेडिंग नहीं आ रही है, ये केवल पहले पेज पर ही आ रही है। मैं चाहता हूँ ये सभी पेज पर आए। तो इसको हम कैसे करेंगे, यहाँ से हम इस रो को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे नेम बॉक्स पे जाएंगे और यहाँ पे हम प्रिंट अंडरस्कोर टाइटल्स डाल देंगे और एंटर कर देंगे। अब दोस्तों देखिए होगा क्या, जैसे आप कंट्रोल पी करके प्रीव्यू देखेंगे तो आपके सभी पेज पर ये हेडिंग शो होगी। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं इस तरीके से दिल्ली नाम लिख के आप ड्रैग करें तो बाकी स्टेट के नाम भी आ जाएं, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ सेल पे क्लिक करिए, यहाँ फाइल में जाइए, फाइल में जाने के बाद यहाँ मोर में जाइए, यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करिए। ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स खुलेगा। यहाँ पे इस डायलॉग बॉक्स में आपको एडवांस ऑप्शन में जाना है। एडवांस ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल करिए। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, एडिट Custom List. इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये एक और डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। यहाँ पे आपको अपने डाटा को पेस्ट कर देना है जो भी आप वहाँ पे दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे, ये देखिए यहाँ ऐड हो गया, यहाँ ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे इसे एक बार और ओके करना है, तो ये इसमें फिल्ड हो गया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे मैं यहाँ दिल्ली लिखता हूँ और दिल्ली लिखने के बाद मैं इस सेल को कुछ इस तरीके से पकड़ के ड्रैग करता हूँ तो मेरे पास सभी स्टेट के नाम आ जाते हैं।